हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Subhash, NLP trainer, life coach, motivational speaker and a mentor. दोस्तों, मैं क्या करता हूं? मैं गाइडलाइन देने का काम करता हूं। IAS बनना हो तो मैं गाइडलाइन देता हूं, सरकारी नौकरी पाना हो तो मैं गाइडलाइन देता हूं। जीवन में कोई भी चैलेंज हो मैं मार्गदर्शन देता हूं। जीवन में कोई भी समस्या हो मुझे फ़ोन लगाओ, समस्या का हल मिलेगा, क्योंकि मैं उस समस्या में ही आपको सफल होने का अवसर दिखा दूंगा और आप उस अवसर का उपयोग कर सफल हो जाओगे। तो माय डियर फ्रेंड्स, जीवन में सफलता पाना बहुत आसान है यदि आपके पास सही मार्गदर्शक हो तो। जीवन में सबसे बुरा वाक्य है, काश मुझे कोई बताने वाला मिल जाता। कुछ समय बाद क्या आप भी ये बोलना चाहोगे? यदि नहीं तो अभी कॉल करो, अभी मुझसे बात करो। मुझसे बात नहीं की तो बहुत कुछ मिस करोगे। आप सपने बहुत देखते हो, आप काम भी बहुत करते हो, फिर भी सफलता नहीं आती, क्योंकि कैसे करें कोई बताने वाला नहीं है। मुझसे बात करोगे तो सफलता आपके कदम चूमेगी। मुझसे बात करोगे तो आपका ढेर सारा पैसा और कई साल बच जाएंगे। ये वीडियो खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए है जो IAS PSC की तैयारी कर रहे हैं। मैं UPSC के लिए गाइडलाइन देता हूं और उसी दिशा में यह दूसरा वीडियो है। आई होप कि पहला वीडियो आपने देखा होगा, जिसमें मैंने बताया था कि UPSC क्रैक करने के लिए आपको किसी कोचिंग क्लास को ज्वाइन करना ज़रूरी नहीं है। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा हो तो देख लीजिए। इस वीडियो का पीडीएफ फाइल आप मेरी website IASPSC.COM से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि UPSC को क्रैक करने के लिए आपको क्या करना जरूरी है। बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो इस बात को समझ लें कि UPSC को क्रैक करना कठिन नहीं है। क्या कहा मैंने? UPSC को क्रैक करना कठिन नहीं है, बस वहां तक पहुंचने का रास्ता थोड़ा लंबा है जो समय लेता है। तो इसलिए UPSC क्रैक करना आसान है, रास्ता लंबा है जिसे हम समझ रहे हैं। क्योंकि कोई भी काम हो उसको किस तरह से किया जाए यदि पता नहीं हो तो फिर वो कठिन है। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको UPSC कैसे क्रैक करें यह पता चल जाएगा और फिर ये आपके लिए आसान हो जाएगा। UPSC कठिन है और बगैर कोचिंग के नहीं हो सकता, यह भ्रम फैलाया गया है आपकी अज्ञानता को भुनाने के लिए। और यह भ्रम किसने फैलाया है? बड़े-बड़े कोचिंग संस्थान ने। So don't worry, keep watching. UPSC की तैयारी शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें बहुत अच्छी तरह से समझ लें और लिखकर या प्रिंट आउट निकाल कर सामने चिपका लें। पहला, हार्ड वर्क का कोई विकल्प नहीं है, लेकिन हार्ड वर्क भी सही दिशा में हो तो ही सफलता मिलेगी। ये याद रखें, क्योंकि आपके आसपास देख सकते हो आप कि ढेरों लोग 24/7 हार्ड वर्क कर रहे हैं, किंतु सफलता उनके कदम नहीं चूम रही है। वजह साफ है कि उनका हार्ड वर्क सही दिशा में नहीं है। तो फ्रेंड्स, हार्ड वर्क करें किंतु सही दिशा में, और यदि सही दिशा नहीं हो पता तो मुझसे बात करें।
Second point, revision is the key. मतलब रिवीजन ही सफलता की चाबी है। तीन चार बुक्स को एक बार पढ़ने से बेहतर है एक बुक को तीन से चार बार पढ़ें, क्योंकि जो पढ़ा है उसे रिकॉल नहीं कर सके तो हमारा पढ़ा हुआ कोई काम का नहीं है। बेहतर रिवीजन के लिए थ्री स्टेप्स फार्मूले का उपयोग करें। थ्री स्टेप्स फार्मूला क्या है? पहला, सेम डे रिवीजन करें, मतलब उसी दिन जो भी आपने पढ़ा है उसका शॉर्ट टाइम निकाल के शाम को या रात को वापस से पढ़ लें। एंड ऑफ द वीक मतलब सप्ताह के अंत में फिर से पढ़ें। एंड ऑफ द मंथ मतलब महीने के आखिरी में भी फिर से पढ़ें। जो पढ़ा है यदि उसे एग्जाम में रिप्रोड्यूस नहीं किया तो हमें मार्क्स नहीं मिलेंगे। लेकिन यदि ये तीन स्टेप आपने उपयोग की तो I am sure कि आपको याद रहेगा और आप एग्जाम में बेहतरीन लिख सकोगे, आपको नंबर मिलना तय बात है। तीसरा पॉइंट है, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों की तैयारी साथ साथ चलेगी। जिन्हें पता नहीं है उन्हें बता दूं कि सिविल सर्विसेज तीन चरणों में होती है। पहले प्री होती है, फिर मेंस होती है, फिर इंटरव्यू। अधिकांश विद्यार्थी अपनी सारी ऊर्जा प्री की पढ़ाई में ही उपयोग कर लेते हैं, जबकि प्री एग्जाम सिर्फ एक छंटनी की एग्जाम है। अब आपको पता चल गया है, इसलिए प्री प्लस मेंस की तैयारी करें। किसी भी कोचिंग के झांसे में ना आए कि सिर्फ प्री की तैयारी करें। कोई भी समस्या आए मुझसे बात करें। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं कुछ भी नया अपलोड करूं तो आपको पता चल जाए। यूपीएससी क्रैक करना है तो सबसे पहले आपको इसका सिलेबस पढ़ना चाहिए और साथ में प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स, ये सभी आपको मेरी website IASPSC.COM पर पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अब हमें सिलेबस के द्वारा पता चल गया है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ना है, लेकिन हमें यह पता नहीं चला है कि इन विषयों को कितनी गहराई तक पढ़ना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स पढ़कर तो लगता है कि बहुत कठिन है और बहुत गहराई से पढ़ने की ज़रूरत है। तो डरिए नहीं, हमें एनसीईआरटी की बुक से पढ़ना शुरू करना है और उसी से हमें हमारे सब्जेक्ट का विस्तार भी समझ में आ जाएगा। अभी हमने चूंकि पढ़ना शुरू किया है तो थोड़ा अजीब लगेगा, क्योंकि ये सभी चीज़ें हमारे लिए थोड़ी अनजानी है, तो डर और शंका की गुंजाइश है। लेकिन जैसे जैसे आप पढ़ते जाओगे आपका डर और शंका खुशी और विश्वास में बदल जाएंगे। न्यूज़पेपर रीडिंग प्री और मेंस की पढ़ाई के साथ साथ ही चलेगी, लेकिन उस पर मैं एक अलग वीडियो बनाकर दूंगा। एनसीईआरटी पढ़ने से पहले उनकी एक लिस्ट बना लें, कंफ्यूजन नहीं होगा इससे। एक समय में सिर्फ एक ही विषय पढ़ें, जब वो समाप्त हो जाए तो ही दूसरा विषय लें, जबकि पहले वाले का रिवीजन करते रहें। ये जो छठा पॉइंट है, एनसीईआरटी पढ़ने से पहले उसकी लिस्ट बना लें। यदि लिस्ट आपको समझ में नहीं आती है कि कौन-कौन सी बुक्स पढ़ना जरूरी है तो वो भी मुझसे आप बात कर सकते हो।
यहाँ ध्यान रखें कि अभी आपको नोट्स नहीं बनाना है, क्योंकि पहले एक या दो रीडिंग में आपको पता नहीं चलेगा कि क्या खास है क्या खास नहीं है। मतलब अभी आप इम्पोर्टेंट और नॉट इम्पोर्टेंट में अंतर नहीं कर सकोगे, तो just read, don't make notes. हमने देखा है कि बच्चे पहली रीडिंग में ही पूरी किताब को चितरना शुरू कर देते हैं, अंडरलाइन करना शुरू कर देते हैं खास खास बात पर, जबकि अभी उनको पता नहीं है, पहली रीडिंग में पता नहीं चलता है। नोट्स कैसे बनाएं इस पर भी मैं एक अलग वीडियो आपको बनाकर दूंगा। तो पहली रीडिंग में न तो उस पर निशान खींचें, निशान बनाएं, नहीं आप नोट्स बनाएं। अब जब एक या दो रीडिंग हो जाए तो आपको फिर से सिलेबस देखना है और फिर से प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स भी देखना है। ये देखने की, समझने की कोशिश करें कि प्रश्नों को किस तरह से बनाया जाता है और अगली रीडिंग में जैसा एग्जाम में पूछा जाता है उसी तरह से पढ़ना है। जब आप सभी सब्जेक्ट की एनसीईआरटी समाप्त कर लें तो फिर टाइम आता है स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ने का। याद रखें, अप्रोच वही रहेगी जो हमने एनसीईआरटी को पढ़ते समय रखी थी। मतलब पहले सिलेबस देखेंगे, फिर प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स देखेंगे और फिर बुक्स देखेंगे, फिर सिलेबस देखेंगे, फिर प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के पेपर पढ़ेंगे और फिर बुक्स। फिर दूसरी रीडिंग के बाद हर सब्जेक्ट को को रिलेट करने की कोशिश करना है। मतलब GEOGRAPHY कैसे जुड़ा है पॉलिटी से, या इकोनॉमी कैसे प्रभावित करता है पॉलिटी को, या संसाधन कैसे प्रभावित करते हैं जलवायु और वन्य जीवन को। कोरिलेट पर भी यदि आप समझ में नहीं आता है तो आप मुझसे कहोगे तो एक अलग वीडियो में बना दूंगा। अब हमें देना है फाइनल टच, मतलब एनसीईआरटी प्लस प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स प्लस स्टैंडर्ड बुक्स एक साथ पढ़ना है। जब ये एक साथ आप पढ़ लोगे तब हम तैयार हो गए हैं एग्जाम देने के लिए। तो आप कोई भी अच्छी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ले लीजिए और टेस्ट देना शुरू कीजिए। टेस्ट देने में बेईमानी ना करें। टेस्ट से हमें पता चलेगा कि हमारा कौन सा एरिया वीक है और किस हिस्से पर हमें जोर देना बाकी है। हमेशा ध्यान रखें, revision is the key. Revise and test, be regular. ये रणनीति या गाइडलाइन तकरीबन सभी एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, मतलब न सिर्फ यूपीएससी के लिए, बाकी सबके लिए भी, किंतु फिर भी ये खास यूपीएससी के लिए है। यदि आप किसी खास एग्जाम की गाइडलाइन चाहते हो तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दो, अगला वीडियो मैं उसी एग्जाम के सिलेबस प्लस बुक्स के हिसाब से बना दूंगा। यदि पसंद आया हो वीडियो तो लाइक कर दो। कोई भी समस्या है, कहीं भी आप अटक रहे हो, कोई भी मन में डाउट आता है तो तुरंत इस नंबर पे मुझे कॉल कर लो।
आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो लाइक का बटन दबा दो, और यदि अच्छा लगा है दोस्तों को फायदा पहुंचाना चाहते हो शेयर कर दो, और कोई समस्या हो कमेंट्स बॉक्स में लिख दो, और चीयर अप तो कर ही दिया करो मुझे। Thank you.